आप एन डी टी वी पर देख रहे हो। पूर्व सांसद और पूर्व मंत्री जसवंत सिंह के बेटे manvendra singh jasol को लेकर आ रही है। उनकी कार का एक्सीडेंट हो गया है delhi mumbai expressway पर, हरियाणा राजस्थान बॉर्डर पर। Manvendra singh और उनकी पत्नी और बेटा इसमें सवार थे। Manvendra singh समेत तीन लोग इसमें घायल हुए हैं और पत्नी chitra singh की मौत हो गई है। हादसे में Manvendra singh Manvendra singh आपको बता दें कि पूर्व में सांसद रहे और उसके बाद वो कांग्रेस में शामिल हुए और पूर्व मंत्री जसवंत सिंह जसोल के बेटे हैं। ये जानकारी हम आपको देते हैं। पूर्व मंत्री जसवंत सिंह जसोल के बेटे हैं Manvendra singh और बाड़मेर जैसलमेर के पूर्व सांसद Manvendra Singh Jasol की गाड़ी दिल्ली से वो मुंबई जा रहे थे। नेशनल एक्सप्रेसवे फोर पर बयासी पॉइंट आठ पॉइंट जो उसका रेफरेंस पॉइंट है हाईवे का, वहां पर एक्सीडेंट हुआ और बताया जा रहा है कि रसगढ़ और खुशपुरी गांवों के बीच में हादसा हुआ। परिवार के साथ कार में सवार थे और दिल्ली से जयपुर जा रहे थे। जीप में Manvendra singh, उनकी पत्नी chitra singh, बेटा हमीद सिंह और ड्राइवर समेत मिलाकर चार लोग सवार थे। एक्सप्रेसवे के साइड में गाड़ी हाईवे से उतरकर बगल में कच्ची जगह पर डिवाइडर से टकरा गई और इस हादसे में इसके बाद उनकी पत्नी की मौत की खबर है। और Manvendra singh की बताया जा रहा है कि उनको पसलियों में गंभीर चोटें आई हैं। उनके बेटे का भी इलाज चल रहा है। ड्राइवर भी घायल बताया जा रहा है और Alwar के सोलंकी अस्पताल में घायलों को भर्ती कराया गया है। सभी दिल्ली से जयपुर आ रहे थे, ऐसा जानकारी हमने आपको दी। अभी घायलों की हालत स्थिर है। ड्राइवर की भी पैरों में चोटें आई हैं। ड्राइवर को पहले बड़ौदा में अस्पताल में भर्ती कराया गया था, फिर उसे सोलंकी अस्पताल में लाया गया। तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। एक बड़ी घटना है ये, जिनमें उनकी पत्नी की मौत की खबर है। तो Manvendra singh पूर्व मंत्री जसवंत सिंह जसोल के बेटे हैं। जसवंत सिंह वाजपेयी सरकार में मंत्री रहे थे। विदेश विभाग उन्होंने देखा और उनके बेटे भी राजनीति में सक्रिय हैं और पहले बीजेपी में थे, उसके बाद कांग्रेस में शामिल हुए। इस बार भी उन्होंने विधानसभा चुनाव लड़ा था।